कि मैं दिनांक कि एक किस चेट दोज़ाद चौवीस संद्या च्छे वजे अपने होस्पिटल गेट के सामने फून पर बात कर चल रहा था तभी एक अग्यात की वक्त पाइक पे सवार था चिलाते हुए पखा कि अरे किया तुम व्लॉग में काम करते हुए मेरी तुना जबाब में गोलागया नहीं मैं एक डॉकटर तो कि इतना कहने के बाद ही उसने काणी गलोज देना सुनू कर दिया और बॉला कि तुम मेरे मैं खमर के इलाज करो डॉक्टर हो तॉ और कुछी मिल्टों पे, वो लोग यहां पहुच गया, पहुचने के बाद ये मेरे उपर और बेहादी हो गया, जाली गलोज देना शुरू कर दिया, इवेन हाथा पाही पे आ गया, हाथा पाही और सोड सरावा देखते हो गया, मेरे पिता जी, मेरे पुछे स्टाफ, माता सब कुछ बाहर आया, और बच बचाओ में, मुझे वहां से निकालने की खोशे स्किया, इसी दोरान इसने मेरे पीता जी को भी गाली गलोज दिया, हाथा पहें गिया, माता जी को भी गाली गलोज दिया, प्रिटोलिंग गाड़ी उसी समय जा रही थी, प्रिटोलिंग वा महां आये और ममले को सांथ कराया मामला सांथ होने के 5 मुनिट के बाद सीवं कुमार जो के संज्वली में ये साई है और उपेश पर्ताफ उपेश पर्ताफ थी दो लोग हमें जबजस थी पुलिस के गाड़ी में बैठाकर ठाने में ले गए जाने के बाद हम लोका मूबाईल जबद किया जबद करने के बाद उसने हमें एक बंध कमरे में ले जा के है बहुत पुरी तरह से पिटा जब तक पिटता रहा जब तक कि मह मुझी इन कि जब ग्रामुर्ट वहां पहुँचे कुछ लोग चिलाना सुनु कि उसी में से मेरे कुछ रिलेटीव रहे जो कि करने के बाद वरी अधिकारी ने थाना पर भारी को फोन गया तब जाके उसने मुझे छोड़ा